हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, रोज तो हम वीडियोस के अंदर IPOs और शेयर्स के बारे में बात करते हैं और प्रॉफिट अर्न करते हैं। तो घर के अर्निंग मेंबर होने के नाते क्या कभी आपने ये सोचा है कि अगर आप नहीं रहे तो पीछे आपकी फैमिली का क्या होगा? अभी हाल ही में मेरे एक जानकार थे जिनकी एज 45 से 50 के बीच में होगी और उनको हार्ट अटैक आ गया और उनकी डेथ हो गई। और आपको पता ही हो गया कि कोविड के बाद अचानक से हार्ट अटैक आने की समस्याएं खूब बढ़ गई है। हालांकि एक बात यह अच्छी रही कि उन्होंने Term Insurance ले रखा था, तो जो इंश्योरेंस का पैसा है उनकी फैमिली को मिल गया और उनको फाइनेंशियली सपोर्ट भी मिल गया। और अभी कोविड के बाद ऐसी समस्याएं काफी ज्यादा हो रही है। सोचिए आपकी फैमिली के साथ भी ऐसा कुछ हो जाए तब आप क्या करेंगे? और अक्सर ये सारी चीजें लोग प्रॉब्लम्स होने के बाद ही सोचते हैं, पर ये सारी चीजें पहले हमें सोचना जरूरी है ताकि फ्यूचर के अंदर रिस्क ना रहे और हमारा फ्यूचर भी सिक्योर हो सके, क्योंकि प्रॉब्लम्स कभी बता के नहीं आती है। अब ये Term Insurance जरूरी क्यों होता है ये तो मैंने आपको बता दिया है, और ये Term Insurance होता क्या है और इसके कितने टाइप्स होते हैं वो भी हम जान लेते हैं। तो term insurance is a type of insurance policy, मतलब बीमा का एक टाइप है जिसके अंदर पॉलिसी होल्डर प्रीमियम पे करता है और अगर उसकी डेथ होती है तो इंश्योरेंस का पैसा नॉमिनी को मिलता है। और ये पॉलिसी फिक्स टाइम पीरियड के लिए होती है, जैसे 10 साल, 20 साल या 30 साल। और इसके तीन टाइप के प्लान होते हैं। पहला प्लान है रेगुलर Term Plan. जैसे आपने Term Plan ले रखा है और आपने जितने साल का Term Plan ले रखा है उसके बीच में अगर आपको कुछ हो जाए तो आपके नॉमिनी को जितना सम अश्योर्ड है, जैसे आपने 50 लाख का इंश्योरेंस करवा रखा है तो वो आपके नॉमिनी को मिल जाएगा। और अगर पॉलिसी पीरियड के बाद अगर कुछ होता है तो उसका कुछ भी पैसा नहीं मिलता है। तो ये पहला प्लान है। फिर दोस्तों दूसरा प्लान है TROP। दूसरे टाइप के अंदर क्या है कि आपको जो प्रीमियम आपने पे किया है वो आपको रिटर्न मिल जाता है। इसका नाम है TROP, मतलब term insurance return of premium. जैसे मान लो भले ही आपकी जो पॉलिसी पीरियड है वो खत्म हो जाती है और पॉलिसी पीरियड तक आपको कुछ भी नहीं होता है, तो जितना भी आपने प्रीमियम पे किया है उसका माइनस जीएसटी वो आपको वापस रिटर्न मिल जाता है। और रेगुलर प्लान 525 रुपीज पर मंथ से स्टार्ट होता है फॉर 1 करोड़ कवर। तो ये तो दो प्लान हो गए। अब तीसरा जो प्लान है 100% return of premium at no cost, और इस प्लान में 100% तक रिफंड होता है। तो इस प्लान में मान लो क्या होता है कि अगर मान लो आपकी पॉलिसी 60 साल तक की है और उसी के बीच में आपको लगता है कि मुझे इस प्लान से एग्जिट करना है, तो आपके पास फ्री चॉइस होती है, जो भी आपने प्रीमियम पे किया है उसका माइनस जीएसटी वो लेके आप एग्जिट हो सकते हो। तो जनरली ये तीन तरह के इंश्योरेंस प्लान अवेलेबल रहते हैं। तो जनरली ये तीन तरह के Term Insurance प्लान अवेलेबल रहते हैं। और यहाँ कुछ राइडर्स भी होते हैं जो आपको एडिशनल बेनिफिट्स भी देते हैं, जैसे accidental death rider, critical illness rider, इनकम बेनिफिट्स राइडर और एक्सीडेंटल डिसेबिलिटी राइडर, और भी कई तरह के राइडर्स होते हैं। तो इस तरह के राइडर्स भी आप चेक कर सकते हैं, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट के अंदर प्रोवाइड करवा दी है। तो लोग राइडर्स इसीलिए चूज करते हैं कि एक्सीडेंट हो जाए तो हमें एक लमसम अमाउंट तो मिलेगा, पर डिसेबिलिटी आ जाए और हम कमाने लायक ना रहें तो उस कंडीशन में हमें क्या मिलेगा। तो इलाज वगैरह के लिए या एक्स्ट्रा इनकम के लिए हमें लमसम अमाउंट मिल जाता है, ताकि ऐसी सिचुएशन में आप डील कर सको। तो ये राइडर्स का फायदा है। अब सबसे मेन सवाल ये आता है कि हमें पॉलिसी कहां से लेनी है और कितने अमाउंट तक की लेनी है। तो एग्जाम्पल के लिए मान लो आपकी सालाना इनकम अगर 10 लाख रुपए है तो आपके लिए 1 करोड़ रुपए तक का Term Insurance बढ़िया रहता है। अभी ये लेना कहां से है, तो Policybazaar इंडिया का बेस्ट पोर्टल है, जहां पर आपको ये सारे प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। यहां पर 20 से ज्यादा इंश्योरर है, मतलब 20 प्लस इंश्योरेंस कंपनीज है। और आप इनके टर्म प्लान चेक कर सकते हैं, मतलब प्रीमियम आपको मंथली पे करना है या एनुअल पे करना है। और अगर आप एनुअल या ऑनलाइन पे करते हो तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाता है। इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जा सकते हो या पिन कमेंट चेक कर सकते हो। और इसके अंदर आप राइडर्स भी चेक कर सकते हैं, टर्म्स एंड कंडीशन वगैरह पढ़ के। और ऑनलाइन पोर्टल में कॉस्ट कम लगता है ऑफलाइन और एजेंट के बजाय। और Policybazaar के साथ आपको 24/7 क्लेम असिस्टेंस भी मिलता है, मतलब इंश्योरर के पास भी जाने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा हमें टैक्स बेनिफिट्स भी मिल जाते हैं अंडर सेक्शन 80C, मतलब 1.5 लाख तक का आप डिडक्शन ले सकते हो। और अगर जरूरत रहती है तो Policybazaar के रिप्रेजेंटेटिव्स होम विजिट भी करते हैं डॉक्यूमेंटेशन और क्लेम सेटलमेंट के लिए। तो Policybazaar की लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट के अंदर प्रोवाइड करवा दी है, वहां पर जाकर आप अलग-अलग Term Insurance वगैरह देख सकते हो। तो वीडियो अगर हमारा पसंद आया, हमारी जानकारी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।